तो भाई लोग क्या हाश आना आपके लड़गी की मीडी बोली एंड टेंशन को मारो खोली क्योंकि तुम्हारा भाई तुम्हारे लिए फिल्मे टोक विद आरुक का एक और अपिसोड लेकर आज चुका है और दोस्तों कौन सा एक पिसोड आखो टाइडल में चेक कर लेना फिल्मे तुम्हार से रिलेटेड जो ही नूस है उन सब के बारे में डिस्कुशन हम इस वीडियो के अंदर करेंगे इतनी एक एक नंबर की अपडेड है ना चिले सुनकर तुम्हें मसा आएगा सली एंट तक देखना है वीडियो पहली अपडेड है Welcome to the Jungle यानी Welcome 3 को लेकर अक्षय कुमार के जनम दिन पर उनकी मच अवेटेड मूवी Welcome 3 का अनौसमेंट वीडियो आज हुग है अड़ क्या कास्टिंग अभाई मूवी की हेरा फेरी 3, गोल, माल, मुन्ना भाई, MBBS इन सब मूवी की कास्टिंग ले रखिया है इतने लेजेंडरी अक्टर ले रखिया है ना भाई साब कितने एक्साइटेड हो हमें कमेट में जरूर बताईएगा अगली अपनेट है रणवीर कपूर और संदीप रेटी वेंगा की मच अवेटेड मूवी एनिमल के बारे में दोस्तो एनिमल मूवी के लिए भी हम बहुत ही एक्साइटेड है क्योंकि संदीप रेटी वेंगा ने बोला है कि असली वाइलेस तो दुनिया को इसी मूवी के जरिये दिखाने वाले है असली खून गराबा तो है इसी मूवी में होगा अच्छी बात यह है कि 28 सेप्टेंबर को रणवीर कपूर का जनम दिन आने वाला है और उनके जनम दिन के दिन ही एनिमल का टीजर रिलीस किया जाएगा इसका जो प्री टीजर था वो तो बाफी जाड़ा गमाल का था और देखते हैं टीजर कैसा होगा उमीद करते हैं अच्छा होगा बाई कुछ मूवी ऐसी होती है जिनकी हाइप बनानी पड़ती है बगिर कुछ मूवी इसकी हाइप अपने आप बन जाती है आप एनिमल कोई ले लो भाई लोग एक जलक के लिए तरस रहे हैं यह हवाई क्रेज दोस्तो अगली अपडेट रनवीर कपूर की ही मूवी जाएगी और दोस्तो अब लग भी रहा कि काफी तकडी मूवी होगी देव वर्षिस सीवा बहुत मसाएगा अगली अपडेट है धलपती वीजसर की अपकमिंग मूवी लियो को लेकर दोस्तो लियो ने भी हिस्ट्री क्रेट कर दी है जी हाँ लियो मूवी की एडवास बुकिंग USA के अंदर ओपन हुई थी और दोस्तो 24 गंटे के अंदर ही इस मूवी ने टिक्टे भेज कर करीबन एक करोड का कलेक्शन कर लिये है जी हाँ किसी भी मूवी ने ऐसा नहीं किया था ये एक रिकोर्ड है दोस्तो और भाई हाइप तो इसकी इतनी जादा हो नहीं थी क्योंकि लोकिश कने करा सर इसको डेरेक्ट कर रहे है और दोस्तो उपर से ये LC यूनिवर्स का पार्ट है तो भाई वर्ल्ड वाइट तो ये धमागा मचाएगी और दोस्तो अच्छी ख़बर ये भी है कि इस महीने के end तक ही हमें दोस्तो इसका teaser भी देखने को मिल सकता है क्योंकि भाई जादा दिन नहीं है मूवी रिलीस होने में अगली update है डेरेक्टर एटली कुमार को लेकर है जवान कितने धुमें उठा रही है तुम्हें पता ही होगा दो-तीन दिन के अंदर ही box office पार दिया हिला दिया भाईसाब इसको एटली नहीं डेरेक्ट किया है अब हर कोई सोच रहे है कि एटली का next project किसके साथ होगा पता है जहरा कि एटली कुमार भाई अपनी अगली movie के लिए अलू अर्जुन को कास करने की सोच रहे है शिरुआत में वो तलापती विजे सर को कास करने की सोच रहे थे मगर तलापती विजे सर तलापती 68 करने के बाद लंबा चुड़ा break करेंगे कई लोग तो बोल रहे हैं कि वो एक्टिंगे कुट कर देंगे इसलिए वो अलू अर्जुन की तरफ ध्यान लगा रहे है बगर अलू अर्जुन भी कहां फ्री है पहले पुश्पाट्टू उसके बाद संधी ब्रेड़ी वेंगा के साथ कोई movie है उसके बाद इका दुक्का और प्रोजेक्ट है तो भाई साब अगर एटली के साथ movie करेंगे तो इसमें भी बहुत ही जादा time है देखते हैं इन्हें कास्टिंगे रहेंगा किसी और को क्या होगा अगली update है तब वेक्सीन वोर movie को लेकर विवेक अगनी होतरी की इस movie का officially poster आज चुक है और poster काफी जादा शही है और दोस्तों शुरुआत में जब इसको सलार के साथ clash करने के लिए बताया जा रहा था तो हर किसी बंदे ने इसको ट्रोल किया क्योंकि वह सलार के साथ इसको clash लेकिन सलार पॉर्सपॉंड हो चुक है इसकी निगल पड़ी है पिछली movie अब विवेक अगनी होतरी की सही रही थी और अगर इसके content में दम रहा तो ये भी अच्छागा सा collection कर लेगी बागि नाना पाटेगर जासे actor है यार अब सलार की बात चलि रही है तो सलार की makers ने अभी तक कोई officially announcement नहीं की है movie की नई release को लेकर अब पॉर्सपॉंड हो चुकिए तो पक्का है और बागी movies के maker सोच रहेगी सलार कब होगी ताकि हम movie को इधर उधर कर सके करें लोग कह रहे हैं कि Tiger 3 के साथ इसका clash होगा तो Tiger 3 तो नहीं हटेगी बागी कोई हटो कोई नहीं हटो वसे आपको इसके बारे में क्या कहना है ये लोग आखिर कर क्या रहे हैं अगली update है खुशी movie को लेकर फीजे देवर कुंडा एंड सामान था कि ये movie लगबग flop हो चुकी है क्योंकि अब ये collections बिलकुल ना की बराबर कर रहे हैं दोस्तो और कल्लोबाई जवान के साथ clash एंड critics का कहना ये है कि movie में जादा दम भी नहीं है दोस्तो दोनों actor की पिछली movie flow puit थी और ये भी अब इनके लिए दिक्कत की बात बन चुकी है और दोस्तो अगली update वीजे देवर कॉंडा एंड संधीप रेटी वांगा को लेकर है दोस्तो इन दोनों की एक movie आये थी अर्चू रेटी जिसका remake बनाता भाई कभी सिंग जी हाँ और movie ने काफी जादा मतलब धूम मच आये थी दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही उमीद करते हैं वीडियो देखकर आपको मज़ा आएगा और दोस्तो एक सीक्रेट की बात मियुक्त को बताना चाहता हूँ लाइक करोगे मज़ा आएगा सब्स्क्राइब करोगे तो भी मज़ा आएगा इसलिए एक मजा लेकर देखो